नमस्कार दोस्तों स्वागता आप सभी का यूडूब चैनल जॉब्स्ट्रे में दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं डियाडियो के तरब से एक नई रिक्रूट्मेंट आई है जिसके बारे मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ यहाँ पर वन की यहाँ पर रिक्रूट्मेंट है और यहाँ पर उसी के बारे में जानकारी मिली है मेल और फिमेल दोनों के लिए है और सबसे अच्छी बात इस वेकेंसी की यह है कि आप लोग का यहाँ पर एप्लिकेशन फी नहीं लगने वाला है ना ही एक्जाम होगा सीधी भरती होगी प्रॉपर आपको जानकारी दी जाएगी इस वेकैंसी के लिए लास्ट डेट जो आप लोग का 14 दिसंबर 2020 का दिया गया है अलग अलग यहापे ट्रेड में पोस्ट हैं जिसके बारे मैं आपको आगे चल के बताऊंगा सेल लिक क्या म देते हैं सवाम जानकारी दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट नेम में जैसे मैंने बताया डिया डिपास एपरेंटिस्ट्मेंट 2021 की यहाँ पर आपको प्रॉपर जानकी रवे से तो छोड़ी मोटी मिल जाएगी अगर आप लोग इंट्रेस्टेड है तो इसकी नो दिसमबर 2021 से ही स्टार्ट हो जुका है लास्ट डेट जो है अपलाई ओनलाइन फॉर्म के लिए आपको जैसके मैंने वीडियो के शुरूम बताया था 14 दिसमबर 2021 तक का यहाँ पर समय दिया गया तो अच्छी खासी आप लोग को एक महीने की यहाँ पर टाइम मिल जाएग के ऊपर तो आपको मैं नीचे बता दूँगा किस हिसाब से आप लोग कि यहाँ पर बनेगी ठीक है उसके लिए अलग से जानकारी मिल जाएगी जो कि मैं आपको अपडेट कर दूँगा और एप्लिकेशन फी कि अगर बात कर ले तो किसी भी कंडिडेट को वह चाहे जैनर आपको दुगल नमबर पोस्ट की तो यहाँ पे ट्वेल्ज पोस्ट जो है दाएं सामने जो कि डिपलोमा अप्रैंटिस्ट के लिए रखा गया है इन सभी पोस्टोंके लिए आपके पास डिपलोमा की डिग्री होनी चाहिए रिलेटेड ट्रेट से जिस भी ट्रेट में आ उसके र्वेद्राइट से यहां पर डिग्री होने चाहिए तो आप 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 हट दिन कर सकते हैं ऐड जो है वह नोटिप्रिकर्षन मेन में नहीं किया गया तो आप लोग का जो भी एड आप अगर 88 वर्ष के है यह चोधा वर मेलाश या 21 वरस के तो भी आप आवे दिन कर सकते हैं या आप चाहे 30 फुलस किवना हो तो भी आप आये हैं तो अड़ाम सी इस वेकेंसि के लिए आप दिन कर सकते हैं साथ मैं मैं दोस्तों बता दू केम्पूटर इंजिनियर के लिए दो पोश्ट है Medical Laboratory के लिए चार, Laboratory Science के लिए एक, Mechanical Engineering के लिए एक और Modern Office प्रैक्टित के लिए आप पर चार पोस्ट दियेगे हैं तो selection process के उपर हम लोग बात कर लें तो आप लोग की selection जो होगी वो होगी merit based पे आप लोग का exam नहीं लिया जाएगा डिपलोमा, related trade से आप लोग का यहाँ पे देखा जाएगा कि आप लोग की डिपलोमा वारी डिगरी में जग कितने आप लोग की अच्छे marks हैं उसके आधार पे आप लोग को यहाँ पे consider किया जाएगा उसके हिसाब से आप लोग की merit जो है प्रवाइड कराए जाएगी